नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ 8564880530, 9696066089, 7523864455 यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. आज की हमारी डेट है 3 अप्रैल और 3 अप्रैल के हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहला आर्टिकल है यौन अपराधियों का राष्ट्रीय डाटाबेस सेबी, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही कॉमन एक एग्जाम में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है सेबी के ऊपर। फिर है आदर्श, आदर्श आचार संहिता, असेंशियल मेडिसिन, यूपीआई और वाटर एक्शन को प्राथमिकता देना। सबसे पहला है कि भाई जो हमारा नेशनल डाटाबेस है, अगर हम यहाँ पर जितने भी यौन अपराधी हैं तो यहाँ पर अगर हम उनका एक डेटाबेस बनाते हैं तो उससे क्या होगा कि यौन अपराध जितने भी हो रहे हैं हमें उसको सुलझाने में काफी मदद मिलेगी। ऐसी बात जो है वो अभी अमित शाह द्वारा कही गई है। देखो यौन अपराधियों का जो डाटाबेस है वो 13 लाख से ऐसी चीजें हैं जिसमें पूरा लिखा हुआ है और एफआईआर वगैरह रजिस्टर की गई है, तो हम लोगों को उसके लिए एक डेटाबेस तैयार करने की जरूरत है। डेटाबेस समझते हैं ना, पूरा एक रिकॉर्ड तैयार करना। तो यहाँ पर जो एनसीआरबी है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, वो इसको पूरा मेंटेन करेगी। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स यहाँ पर 20 सितंबर ने इसको लॉन्च किया था, जिसमें एक ऑनलाइन तरीके से सारी चीजें जो है उसमें लिखी जाएंगी। ऑनलाइन तरीके से यहाँ पर हर चीज का एक डेटाबेस जो है वो तैयार किया जाएगा और उसमें पूरी तरीके से यहाँ पर जो है एक तरीके से आप कह लो कि क्रिमिनल जस्टिस को प्रिवेंट करने की कोशिश की जाएगी। देखो सेक्सुअल ऑफेंसेस में जो है बलात्कार, छेड़छाड़, पीछा करना, बाल शोषण, सारी चीजें शामिल होती है, जिसमें क्या होगा ना कि जो भी अपराधी होगा उसका नाम, पता, उसकी फोटोग्राफ, उससे जुड़े हुए सारी की सारी चीजें एक साथ ही यहाँ पर जो है वो रखी जाएंगी। इस तरीके से सारी चीजें यहाँ पर एक एक चीज जो है वो यहाँ पर लिखी जाएगी, रखी जाएगी, जिसमें सारी चीजों के बारे में पूरा डेटाबेस तैयार किया जाएगा। और सेक्सुअल ऑफेंसेस की बात करें तो इंडिया में सेक्सुअल ऑफेंसेस जो है वो क्राइम पूरे ऑलमोस्ट हर कल्चर हर रिलीजन में इसको क्राइम ही माना गया है। सरकार ने इसके लिए बहुत सारे पहले भी इनिशिएटिव्स लिए हैं, जैसे कि POCSO, prevention of children from sexual offences, POCSO act आया था 2012 का, जिसका काम था कि जो बच्चों के अधिकार है उसको प्रिवेंट करना। आईपीसी 1860 में भी जो है इस पे काफी सारी धाराओं में इसके ऊपर बात की गई थी, तो वही प्रिवेंशन की बात तो इसमें भी काफी हद तक की गई है।
साथ ही साथ इसमें बच्चों के लिए है ना, जिसमें बच्चों से जुड़े हुए बहुत ज्यादा यौन शोषण के मामले बढ़ते जा रहे थे, तब जो है एक तरीके से जो है यहाँ पर काफी सारी चीजें उसके अंदर जो है वो रखी गई हैं। और साथ ही साथ इसमें जो है बच्चों से जुड़ी हुई पोर्नोग्राफी की सुरक्षा, इस तरीके की कानून सारी चीजें लिखी गई हैं जो कि बहुत ज्यादा जरूरत भी थी। अगर कभी भी इस तरीके की चीजें होती हैं तो प्रिवेंट करने के लिए इसके ऊपर बात की गई थी। और इसका जो एक, इस अधिनियम का जो एक पूरी धारा है तेईस, उसमें मीडिया की प्रक्रिया के लिए प्रावधान भी है और जब तक विशेष न्यायालय ने प्रकटीकरण की अनुमति नहीं दी हो तब तक यहाँ पर तब तक पीड़ित बच्चे की पहचान बनाए रखने की एक जो गोपनीयता होती है ना वो भी यहाँ पर जो है बना के रखने की बात की है। ठीक है भाई, तो ये भी आप यहाँ पर जो है वो याद रखिएगा, इससे भी क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है भाई, और साथ ही साथ जो है इसकी एक और विशेषता यह है कि यहाँ पर पीड़ित या अपराधियों के बीच उनके लैंगिक भेद पर कोई आधार नहीं किया जाता, मतलब हर एक के लिए इक्वल लॉ रहेगा। ऐसे एक निर्भया फंड भी आया था जिसके अंदर निर्भया का जो हुआ था ना, आपको याद होगा निर्भया का जो हुआ था रेप का कांड, उसके बाद से इस चीज को यहाँ पर लेके आया गया था। वन स्टॉप सेंटर स्कीम बनाई गई थी 2015 में, जो भी विमेन के खिलाफ इस तरीके की कोई भी यहाँ पर उत्पीड़न होता है तो उसमें जो एक फंड है जिसके अंदर उनको मेडिकल एड और साइकोलॉजिकल काउंसलिंग वगैरह प्रोवाइड जो है वो की जाएगी। अब आगे वही है कि इसके ऊपर काफी बात की जा रही है। पॉक्सो एक्ट के बारे में हर व्यक्ति को, हर बच्चे को, हर जगह पे जानकारी की बहुत ज्यादा जरूरत है। अभी जबकि ऐसा है कि यहाँ पर पूरी तरीके से इसको लेकर के नहीं आया गया है। ठीक है, तो अभी इसको लेकर के नहीं आया गया है तो कोशिश यहाँ पे की जा रही है कि अ, इसको लेकर के आया जाए यहाँ पर। ठीक है, तो कोशिश यही है कि अगर हम इसको लेकर के आएँगे, इसमें चीजें ऐड करेंगे, बच्चों को यहाँ पर पता चलेगा इन चीजों के बारे में, तो बहुत ज्यादा अच्छी जानकारी सबको यहाँ पर मिलती रहेगी। तो ये सवाल है अभी यहाँ पर कि इसको इंक्लूड किया जाए, इसमें और ज्यादा जो है बच्चों के लिए प्रावधानों को लेकर के आ जाए, और ऐसा नहीं कि सिर्फ लिख के छोड़ दिया गया, जस्टिस देने की प्रक्रिया को और ज्यादा तेज करने की होनी चाहिए। और अगर कभी ऐसा होता है कि भाई बहुत ही दुर्लभ से दुर्लभ मामले आते हैं तो उसमें डेथ पेनल्टी की सुविधा भी, मतलब एक जो है ये भी प्रावधान होना चाहिए कि वो भी दे सकते हैं। फिर आता है अब सेबी। यहाँ पर देखिए भाई सेबी आर्टिकल क्या कहता है। सेबी जो है यहाँ पर जो बहुत इंपॉर्टेंट एक हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है जो ये कहता है कि भाई हम लोग यहाँ पर पारदर्शिता को बढ़ाने के लिए हम अपने नए नॉर्म्स को, हम अपने नए रेगुलेशंस को लेकर के आ रहे हैं। सेबी जो है उसने अपनी सौ टॉप लिस्टेड कंपनी से ये बोला है कि आपने अपने जो है जो भी आपके खिलाफ अफवाहें चल रही हैं या आपका जो भी जो भी आपके प्रावधान चल रहे हैं उससे जुड़े हुए बहुत सी चीजों को आपको लेकर के आना है, आपसे आपको उससे जुड़े हुए बहुत से मानदंडों में पारदर्शिता में सुधार करना है यहाँ पर। और अगर मैं बात करूँ सेबी की, देखो ये इंपॉर्टेंट है, इसको रट लो अभी मेरे साथ ही।
सेबी जो है एक तरीके का स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि 12 अप्रैल 1992 को बनाया गया था, जिसका काम क्या है, जो भी सिक्योरिटी मार्केट है, जो भी निवेशक मार्केट है, उसमें निवेशकों के हित के लिए और जनता के हित के लिए काम करना है। नुकसान दोनों ही प्रकार से यहाँ पर नहीं होना चाहिए। इस तरीके से भी जो है एक पूरी तरीके से इसको लाने की कोशिश जो है वो करने की बात की गई है। ठीक है भाई, तो ये जो है सेबी, इसके अंदर एक एक जो होते हैं चेयरमैन, एक होते हैं इसके अंदर चार होल टाइम मेंबर्स होते हैं, चार पार्ट टाइम मेंबर्स होते हैं। और इसमें जितने भी प्रॉब्लम्स होती हैं, इसमें ग्रीवेंसेस होती है, शिकायतें होती है, उसको सॉल्व करने के लिए यहाँ पर अपीलीय ट्रिब्यूनल का एस्टैब्लिशमेंट किया गया है, अपीलीय न्यायाधिकरण का किया गया 1992 में सेबी द्वारा इसको पास किया गया है। तो जो ये सेबी है उसने ये पूरे तरीके से इसको लॉन्च किया। अभी सेबी जो है वो बहुत सारा, बहुत सारे लोग उसमें काम करते हैं, बहुत सारा बड़ा एक मार्केट पूल है यहाँ पर, लेकिन इसको और ज्यादा अभी स्ट्रेंथन करने की अपनी निगरानी, देखो निगरानी तो ये रखती है, नो डाउट ये निगरानी रखती है, पर इसकी निगरानी को और ज्यादा बेहतर तरीके से लेकर के आने की अभी और ज्यादा जरूरत है, जिसको अभी नहीं किया गया है। ठीक है, और साथ ही साथ ये जो अपना पूंजी का बाजार है ना, वो ज्यादा भी संख्या बड़ी नहीं है। ठीक है, आज आज भी हमारे भारत का एक बहुत बड़ा एक हिस्सा है जो कि इन सब में पूंजी बाजार में कोई बहुत ज्यादा भागीदारी नहीं देता है, तो भागीदारी को भी बढ़ाने की जरूरत है। पेंशन सेवा, सेवानिवृत्तन सेवा, ग्रेचुटी फंड्स, इन सबको भी और ज्यादा बढ़ाने की जरूरत है। ऋण और ये सब जो पूरा एक बाजार है जिसमें हम पूरे वर्ल्ड लेवल पे हम कम्पीट कर सके, पूरे वर्ल्ड लेवल पे कंपटीशन को अभी इंक्रीज तो यहाँ पर किया ही नहीं गया है। ठीक है, तो अभी पूरा इस चीज को भी इम्प्रूव करने की यहाँ पर जरूरत है। अभी तक इस पूरे के पूरे पर्सपेक्टिव में इस चीज को इम्प्रूवमेंट लाने की कोशिश अभी तक भी नहीं की गई है, की गई है बट इसमें और भी चीजें जो है वो इम्प्रूव करने की कोशिश की जानी चाहिए। समझ रहे हैं सभी लोग? तो ये है यहाँ पर इसका पूरा आ, पूरा एक सेबी के बारे में। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, वो है आदर्श आदर्श आचार संहिता। आचार संहिता जो है कर्नाटक राज्य में अभी 10 मई को होने वाले जो चुनाव है ना, उसमें यह अधिसूचना जारी कर दी गई है कि ये सबको आचार संहिता का पालन करना है। देखिए आचार संहिता होती क्या है, ठीक है, मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगी, मैं बहुत जल्दी आपको पूरा लेक्चर कंप्लीट करके बता दूंगी। आचार संहिता क्या होती है? आचार संहिता जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की एक गाइडलाइंस होती है, एक मानदंड होते हैं जो आपको फॉलो करने होते हैं। जैसे आप किसी भी जगह पे जाते हो, आपको कुछ रूल्स फॉलो करने होते हैं ना, ऐसे जब इलेक्शन होने वाले होते हैं उससे कुछ टाइम पहले आपको कुछ रूल्स फॉलो करने होते हैं, जब यहाँ पर election commission of India date की अनाउंसमेंट कर देती है। ठीक है, और ये जो है पूरा आईपीसी 1860 आरपी एक्ट 1951 के तहत पूरा किया गया था। केरला ऐसी पहली स्टेट बनी है जिसने आचार संहिता, कोड ऑफ कंडक्ट किस तरीके से फॉलो करना है उसके बारे में लिखाया गया था। ठीक है, इसमें होता क्या है, इसमें ये होता है कि भाई आपने कैंपेनिंग रोक देनी है, आपने सेंटर और स्टेट की गवर्नमेंट जो भी है वो सरकार द्वारा जितनी भी मशीन होती है, जितना भी पैसा होता है सरकार का, जितना भी व्हीकल्स होते हैं, सबको यूज करने से मना कर देंगे। ठीक है, अब आप यहाँ पर कहीं पर भी किसी पोलिंग स्टेशन में नहीं जा सकते। हाँ, आप खुद ही अगर वोट देने जा रहे हो तो वो बात अलग है। ठीक है भाई, आप अब जो है जितने भी प्रचार करने की चीजें होती है ना वो सब स्टॉप कर दोगे। आप चाहे अपना पैसा किसी रिलीफ फंड में दे रहे हो, कहीं पर विकास कार्य में दे रहे हो, किसी राहत कार्य में दे रहे हो, चाहे आप किसी अ, किसी बाढ़ के एरिया में दे रहे हो, तो वो सब आप पर जो है वो उस सब पे जो है स्कीम जो चल रही है वो तो चलेगा, ठीक है, लेकिन इसमें जो अ, आप कह लीजिए जो भी प्रचार करने के तरीके होते हैं ना उस पर रोक लगाई जाती है। अब आप यहाँ पर जो भी चुनाव के दौरान आप जो भी समाचार पत्रों में जो भी आप खजा सरकारी खजाने की कीमत पर जो भी आप अपने विज्ञापन लगाते हो, बहुत बड़े बड़े पैम्पलेट्स लगाते हो कि इस सरकार को वोट दो, ऐसे करो वैसे करो, वो सब रोक दिए जाते हैं। और इसमें यह भी बोला जाता है कि जो भी आपके सार्वजनिक स्थान है, जैसे कि मैदान में जाना, हेलीपैड का इस्तेमाल करना, सरकार के गेस्ट हाउस का इस्तेमाल करना, बंगले के लिए आपको बंगला यूज करना, तो ये सारी चीजों को यहाँ पर स्टॉप करवा दिया जाता है। इसे कहते हैं आचार संहिता, जो कि यहाँ पे फॉलो की जाती है। ठीक है भाई, फोर्थ आर्टिकल है जो हमारी असेंशियल मेडिसिन आवश्यक दवाएँ हैं, उसकी एक अप्रैल से कीमत बढ़ोतरी में हमें देखने को मिल सकती है। अब ये क्या चीज है इसको हम समझ लेते हैं। यहाँ पर क्या कीमत बढ़ोतरी है, यहाँ पर असेंशियल मेडिसिन क्या होती है। सबसे पहली चीज तो असेंशियल मेडिसिन होती क्या है। देखिए असेंशियल मेडिसिन वो होती हैं जो कि आपको सबसे ज्यादा जरूरी होती है, जो सबको यहाँ पर जो मोदी जी ने स्टार्ट किया था ना, सबको दवाई सस्ती दवाई, उसके लिए। लेकिन उसको जो है यहाँ पर थोड़ा सा इसकी जो कीमत है वो बढ़ाने की बात की गई है यहाँ पर। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो असेंशियल मेडिसिन का कॉन्सेप्ट लेकर के आई थी, जिसमें जो भी आपको बहुत ही ज्यादा जो एक, एक, एक आपको बहुत ज्यादा जरूरत मेडिसिन हो, तो उन मेडिसिन को हमेशा जो है वो सबको अवेलेबल होनी चाहिए, हर वक्त सबके पास होनी चाहिए। उसी को हम यहाँ पर क्या कहते हैं, जो है असेंशियल मेडिसिन, आवश्यक दवाएँ, जो हमेशा हर वक्त हर एक डॉक्टर के पास उसकी दवा के बारे में, दवा दान हर चीज के बारे में वहाँ पर होनी चाहिए। और उसकी जो है प्राइस भी जो है सरकार द्वारा ही तय की जाती है। ठीक है, और इसकी जो पहली लिस्ट है वो सरकार ने 1996 में की थी, उसके बाद तीन बार उसको रिवाइज भी करने की कोशिश करी है। और वो ये कि भाई जितना जितना जितनी जितनी जिस दवाई की जरूरत यहाँ पे बढ़ जाती है उस हिसाब से उस दवाई का इस्तेमाल जो है वो यहाँ पे किया जाता है, जितनी जरूरत उस हिसाब से दवाई यहाँ पर चलती है। अब क्राइटेरिया क्या होता है, ऐसी दवाइयाँ जो इंडिया में बहुत ज्यादा जरूरी है, और यहाँ पर डीजीसीए जो है drugs controller general of India तैयार करते हैं, कॉस्ट इफेक्टिव होते हैं, आपको बिल्कुल कॉस्ट के अंदर अंदर ही मिलेंगे। और वो सारी चीजें जो है अभी जो चल रहा है, जैसे जैसे आपको एग्जांपल दूं मैं यहाँ पर जो है पैरासिटामोल, डोलो, डिस्प्रिन, इस तरीके की जो मेडिसिन होती है ना, वो यहाँ पर सारी चीजें जो है वो लागू की जाती है।
ठीक है भाई, तो वो आप इसमें पूरा यहाँ पर याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है भाई यूपीआई। देखिए अभी यूपीआई आप लोगों ने सुना होगा, जो आप सभी लोग इस्तेमाल करते हैं। यूपीआई जो है एनपीसीआई द्वारा डेवलप किया गया था। तो इसमें यही है कि इन्होंने बोला है कि अगर आप यूपीआई से कोई भी यहाँ पर आप ट्रांजैक्शन करते हो तो उस पर आपके एडिशनल चार्जेस लगेंगे, ठीक है, आपका अतिरिक्त शुल्क लगेगा। तो ये जो है पूरा ये यहाँ पर जो है एनपीसीआई ने बनाया है। आप जानते हैं अगर आप एकदम आप सब यूज करते हैं यूपीआई को, तो पूरा एक जगह से दूसरी जगह मनी को ट्रांसफर करने के लिए यूपीआई का पूरी तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। ये क्या है कि भाई पेपर को इंक्रीज जो है कम करने के लिए डोमेस्टिक मार्केट्स में इसको स्टार्ट किया गया था यूपीआई को। इंडिया में सबसे ज्यादा यूपीआई की पेमेंट के थ्रू सर्विसेज जो है वो की जाती हैं, और साथ ही साथ Brazil, Bahrain, Saudi Arabia, Singapore, USA, European market वो भी यूपीआई को अपने उसमें जो है लेके आना चाहती हैं। 2019 के बाद से इनका आईपीओ भी बहुत ज्यादा बढ़ना शुरू हो गया है। इन्होंने बोला है कि भाई अगर आप 2000 से ऊपर कोई भी पेमेंट करते हैं तो यूपीआई आपके लिए 1.1% का जो है उसके ऊपर चार्ज लगाएगा। और लेन देन जो भी आपने करना है, चाहे पेटीएम, फोन पे, गूगल पे, इन सब के थ्रू करते हो तो भी आपको यहाँ पर पैसा जो है वो देना पड़ेगा। और ये फी उनके लिए नहीं होगी अगर आप जो है पर्सन टू मर्चेंट या फिर पर्सन टू पर्सन कर रहे हो, ठीक है भाई। तो इस तरीके से आप याद रखिएगा, डिपेंड करता है कि भाई वो व्यापारी कौन है उसके हिसाब से उसके ऊपर 1 अप्रैल 2023 से ये प्राइसिंग लगा दी गई है। एनपीसीआई अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एनपीसीआई एक भारत में एक बहुत बड़ी एक संगठन है जिसमें पूरा पेमेंट से सारी चीजें जुड़ी हुई हैं। ये क्वेश्चन सेकंड वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको लर्न करेंगे। ये आरबीआई और इंडियन बैंक्स के मिला जुला एक इनिशिएटिव है और इससे सवाल आते हैं क्योंकि इसको जो है बनाया गया था 2007 में पेमेंट सेटलमेंट के हिसाब से, जिसका काम क्या है पेमेंट सेटल, सेटलमेंट को करना, ठीक है भाई। तो एनपीसीआई से सीधा क्वेश्चन आ सकता है कब आया और किस किस ने मिलकर के इसको बनाया है, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इस चीज को या आपने यहाँ पर आपके एग्जाम में सीधा सीधा क्वेश्चन बनेगा और इसको आप यहाँ पर जो है याद कर लीजिएगा एनपीसीआई क्या चीज है। नेक्स्ट हमारा लास्ट आर्टिकल है आज का, वो है प्रायोरिटाइजिंग वाटर एक्शन, जल कार्रवाई को प्राथमिकता देना। देखिए अभी जैसे जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इंडिया के पास है, इंडिया ने एक और नया यहाँ पर अपना vision India at the rate twenty forty seven योजना की घोषणा करी है, जिसमें वाटर विजन के नाम की एक घोषणा को जो है यहाँ पर किया गया है। वाटर विजन जी ट्वेंटी का बहुत बड़ा प्राथमिकता का यहाँ पर एक केंद्र है, जिसमें अभी 2023 के लिए आईपीसीसी की जो है वो सिंथेसिस रिपोर्ट यहाँ पे आई है, यूएन की वाटर कॉन्फ्रेंसेस में इसको डिस्कस किया गया है, जिसमें ये बताता है कि वाटर से जुड़े हुए वाटर की सर्विस हो, वाटर के लिए यहाँ पर पहुँच हो, उनकी जल उपयोग की दक्षता हो, जल संसाधन के प्रबंधन हो, हर चीज के लिए यहाँ पर तैयारी कैसे करें। अब इंडिया इसका एग्जाम्पल कैसे जो है वो सेट कर सकता है। देखिए इंडिया जो है यहाँ पर किस तरीके से इस पूरे को जो है वो सेट करेगा और इसका क्या रिस्पॉन्स होगा वो हम मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ। देखिए इंडिया की यहाँ पर है कि भाई इंडिया जो है सबसे पहले हर एक घर के अंदर पानी की सुविधा पहुंचाए। जल जीवन मिशन के तहत यहाँ पर फंक्शनल टैप कलेक्शन जो है सबके यहाँ पर टैप जो है वो सबका मतलब होना चाहिए, ठीक है भाई। पूरे पूरे जो है इस पूरे के अंदर यहाँ पर इस स्टेप को लेने की यहाँ पर जो है कोशिश की जाएगी। और 31 जनवरी तक ये बताया गया कि भाई 57% जो हमारे रूरल हाउस होल्ड्स हैं उसमें वहाँ पर जो है करीब करीब हर एक के पास टैप कनेक्शंस की सुविधा उपलब्ध है। और ग्राउंड वाटर की जो पूरी जो सुविधा है वो यहाँ पर जो है वो लेकर के आई जाएगी। और साथ ही साथ यहाँ पर ये बोला गया कि 14% से ज्यादा ग्राउंड वाटर एक्सप्लॉइट किया जा चुका है। तो जो इसके लिए पूरा एटलस तैयार करना, पूरा एक मैप तैयार करना, ग्राउंड वाटर से जुड़े जुड़ी हुई पूरी मॉनिटरिंग करना, वो सब, क्योंकि इंडिया में देखो आप पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, तो पॉपुलेशन ज्यादा है तो ग्राउंड वाटर को कंज्यूम भी हम सबसे ज्यादा करते हैं, भूजल को बहुत ज्यादा, तो उसी के लिए स्टेप यहाँ पे लिया गया है। और साथ ही साथ जो है यहाँ पर ये भी इसमें कोशिश की गई है कि पॉल्यूशन से जुड़ी हुई चीजें कम करें, नदियों का कायाकल्प यहाँ पे लेके आए, नमामि गंगे प्रोग्राम इसके लिए स्टार्ट किया गया। तो ये सारी 2050 तक कोशिश की गई है कि हम थोड़ा वाटर को रीयूज करना सीखें, ठीक है, वाटर की एफिशिएंसी को और इम्प्रूव करना सीखें, और वाटर की कंजर्वेशन कैसे की जाती है उसको इम्प्रूव करें, और लोकल लोगों को भी इसके अंदर ज्यादा जोड़ें। जैसे अटल भूजल मिशन था उसमें हम लोग इसको जोड़ें, तो ये सब स्टेप इसके अंदर लिए गए हैं। आप देख सकते हैं ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भी है हमारा। आज के क्वेश्चंस देख लेते हैं, बहुत छोटा सा आज का टॉपिक था, ज्यादा बड़ी चीजें हमारे पास नहीं थी, तो अब इसको कैसे, अब क्वेश्चन देख लेते हैं। Piezo electric effect, piezo electric effect क्या होता है? ये एक तरीके का ऐसा एक इफेक्ट होता है जिसमें आप कुछ मटेरियल्स जो है ना, अगर आप उस पर मैकेनिकल स्ट्रेस लगाओगे तो वो अपने आप इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करेगी। मतलब वो बॉडी जो है अगर आप उस पर स्क्वीज करोगे, उसको निचोड़ने की कोशिश करोगे, तो वो अपने आप एक तरीके से विद्युत प्रवाह, इलेक्ट्रिक करंट को उत्पन्न करने की क्षमता रखती है। तो इसका आंसर सी है, इसे कहते हैं पीजो इलेक्ट्रिक। स्क्वीज करने पर जो एक तरीके से एक प्रवाह जनरेट होता है, उसको हम कहते हैं पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। देखिए भाई इसके अंदर ये एक तरीके की यहाँ पर पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में यहाँ पर आप फोर्स लगाएंगे दोनों साइड से, ये मेटल की एक प्लेट है, इसका पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज है, तो इससे क्या है, एम्पियर जो है ये, ये जो एक इंस्ट्रूमेंट है उसमें जो है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी को मेजर करने का, वो यहाँ पर डिफ्लेक्शन शो करेगा, जिसमें ये पूरी जो इंस्ट्रूमेंट है वो डेवलप करेगा, ठीक है भाई, इलेक्ट्रिक करंट को। लास्ट क्वेश्चन है आज का हमारा green truck transition programme. Green truck transition programme जो है वो हमारी ये एक्चुअली अभी ये जो पूरा प्रोग्राम है ना ये न्यूज में चल रहा है, इसलिए आपको इस कॉन्सेप्ट से जो है वो क्वेश्चन अभी पूछा गया है। ग्रीन ट्रक ट्रांजिशन प्रोग्राम, अब इसके अंदर क्या है, इस प्रोग्राम में क्या चीज की जाएगी, पहले तो हम ये समझ लेते हैं ये प्रोग्राम किससे जुड़ा हुआ है। अब ग्रीन शिप बनाने के लिए, या फिर आप कह लीजिए ये इंडिया जो है यहाँ पर शिप्स का पूरा एक हब बनाने की कोशिश कर रहा है। इसे ग्रीन टग ट्रांजिशन प्रोग्राम कहेंगे, जिसमें इंडिया की जो ये मिनिस्ट्री है, port shipping and waterways ministry, केंद्रीय बंदरगाह नौवहन और आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल, इन सब लोगों ने मिल करके इस चीज को जो है वो क्या डेवलप करने की कोशिश करी है, इंडिया को ग्लोबल हब बनाएंगे ग्रीन शिप का 2025 तक। तो ये इसके अंदर जो है वो स्टेप लेने की कोशिश की गई है। तो बस वही है कि इंडिया को ग्रीन पोर्टिंग में 2030 तक कोशिश इसको जो है वो सरकार द्वारा यहाँ पर करने की की गई है। 2030 याद रखिएगा, स्टेटमेंट में यहाँ पे गलत लिखा है, 2025 तक नहीं है, 2030 तक की गई है। ये भी पूछा जा सकता है इसके लिए जो भी यहाँ पर टग बोट्स होती हैं, जो भी टग बोट्स हैं वो अमोनिया, मिथेनॉल, हाइड्रोजन पे चल रही हैं, उसमें हम कैसे लेके आएंगे, ग्रीन बनाएंगे उसको, उसको नॉन फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल करना उस पे डिपेंड करेगा कि उसको नॉन फॉसिल तरीके से इस्तेमाल करना शुरू करें। तो ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, इंपॉर्टेंट चीजें कवर अप हो गई हैं, यहाँ तक कंप्लीट कीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।